अस्सलाम वालेकुम। सो व्यूअर्स, प्रियस का रिव्यू कर रहे थे तो उसमें मेन कंसर्न जो था डिस्कस करना था वो एबीएस और बैटरी का था। तो बैटरी के बारे में काफ़ी लोगों का क्वेश्चन यही होता है कि इसकी बैटरी ओके है, अगर ओके है तो किस तरह की ओके है, ब्रांड न्यू डलवाई हुई है या सेल अपग्रेड किए हुए हैं। तो जो भी बैटरी के रिलेटेड मालूमात है तो उमर भाई से आप एक्सपर्ट ओपिनियन लेके देते हैं कि बैटरी का बताएं कि बैटरी की क्या सिचुएशन है उमर भाई, और कितने सेल चेंज इसमें बैटरीज में क्या दो नंबरियां हैं। सेल काफ़ी लोग कहते हैं कि जी बैटरी प्रियस की बैटरी में लोग वेजल के सेल भी डाल देते हैं या वेजल में मतलब क्रॉस पुटिंग कर देते हैं, होता है।
जी जी कहते नहीं है, होता है। आपको आपको बताया था मैंने जब हमने गाड़ी चेंज करवानी थी बैटरी इसके, हमें उसने कहा जी आपको वेजल के डाल के दूंगा मैं, आपको याद है ना?
हाँ हाँ जी।
अच्छा, अब एक तो चीज़ ये कि वीडियो लंबी हो जानी है फिर से, तो फिर मुनीब ने मुझे इशारा कर देना होता है पीछे क्या वीडियो लंबी हो रही है। लेकिन बात यह है कि बार बार मौके नहीं मिलते, भूल जाते हैं। मकसद इतनी मसरूफियत नहीं होती लेकिन भूल जाते हैं या टाइम मैनेज नहीं होता। कोई भी बंदा मैं कहता हूँ कि इतना मसरूफ़ नहीं होता कि उससे काम ना उसके, हम हमसे ना टाइम मैनेजमेंट हमारे अंदर एक प्रॉब्लम है हमारे लोगों में। तो बस मेरे अंदर भी ये प्रॉब्लम है। तो फिर मेरी कोशिश ये वीडियो बनाएं तो फिर मैं पूरी बात कर दूँ ताकि व्यूज़ आएँ या ना आएँ, लेकिन जिसको इन्फॉर्मेशन चाहिए ना उसको एक दफ़ा उसने क्लिक किया ना उसको सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाए। जिसने गाड़ी ख़रीदनी है हमसे ख़रीदनी है, किसी और से ख़रीदनी है, कोई मसला नहीं है, जिससे मर्ज़ी ख़रीदें, लेकिन हमारी तरफ से जो इन्फॉर्मेशन जाती है फ़ायदा होता है वो हो जाए, नुकसान से बच जाए। तो मैं थोड़ा सा पहले बता रहा हूँ, वीडियो लंबी होगी, लेकिन मैं कोशिश करूँगा कि जितना भी मुझे पता है इसके बारे में, अभी मेरे ज़हन में आ रहा है, मैं आपको सब बताऊँ। इसके अंदर जो फ़ायदे हैं, नुकसानात हैं, मसले हैं, फ्रॉड हैं, जो भी हैं। अच्छा, अब मैं आपको बताता हूँ बैटरीज़ के बारे में। देखें, बैटरीज़ जो है ना, सबसे पहली बात है ये हम बैठे हैं फोर्थ जनरेशन के अंदर, ठीक है। फोर्थ जनरेशन मैं थोड़ा सा उल्टा चलूँगा, फोर्थ जनरेशन से शुरू करूँगा। फोर्थ जनरेशन तो आ, इसकी बैटरी के बारे में बात करें तो अभी तक मेरे सामने किसी भी फोर्थ जनरेशन की, वो जब भी इंपोर्ट हुई थी, चाहे सोलह मॉडल थी, सोलह की ज़ीरो मीटर आई थी, आज आठ साल हो गए हैं, अब तक किसी गाड़ी की बैटरी मेरे सामने रिप्लेस नहीं हुई। हमारे जो एक दो वर्कशॉप्स वाले हैं जिनसे हम टेक्नीशियंस, जिनसे हम गाड़ियों की बैटरी चेंज करवाते हैं, उन्होंने मुझे कहा है कि यार प्रीवियस इस वाले मॉडल की हमने आज तक बैटरी चेंज नहीं की। मेरा ख्याल है कि वो शायद रोज़ की एक या दो बैटरियाँ एटलीस्ट, मैं बता रहा हूँ आपको कि ताकि मुबालगा राई ना हो कि वो रोज़ की चेंज करते हैं, यानी कि साल की तकरीबन कोई पाँच सौ से हज़ार के दरमियान बैटरीज वो चेंज करते होंगे एक वर्कशॉप वाले, ठीक है। और उन्होंने कहा है कि जी इस मॉडल की हमने चेंज नहीं की क्योंकि उन्होंने इसमें फॉल्ट दूर किया है। इसमें अक्सर में लिथियम आयन भी आई हैं बैटरियाँ, तो इसलिए वो फिर लिथियम आयन वाली बैटरी ख़राब नहीं होती। अच्छा, अब आते हैं ऐसे पिछली जनरेशन के अंदर जो सबसे ज़्यादा पॉपुलर मॉडल है पाकिस्तान में, थर्ड जनरेशन, ठीक है ना। उसको अक्सर लोग सेकंड समझते हैं, लेकिन फर्स्ट जनरेशन जो थी ना वो पंद्रह सौ वाली नहीं थी जो यहाँ आई है, वो पाकिस्तान में आई नहीं थी गाड़ियाँ, वो सेडान थी। जो पाकिस्तान आई थी दो हज़ार सात आठ में, वो सात आठ मॉडल वाली, वो सेकंड जनरेशन है, वो फर्स्ट नहीं है।
ठीक।
जो अठारह सौ वाली पहला मॉडल आया था वो वो थर्ड जनरेशन है, ठीक हो गया। जेड बी डब्ल्यू थर्टी, अब उसकी बात कर रहे हैं, उसके अंदर एक ही बैटरी पैक आया, उसमें निकल हाइड्रेट बैटरी पैक आया था, ठीक है। उसमें चाहे एल पैकेज हो चाहे जी टूरिंग हो, सबके अंदर एक ही अक्रॉस the board एक ही बैटरी पैक है।
यूजली जो है ना जब वो गाड़ियाँ आती थी तो तकरीबन सात छः सात आठ साल तक बैटरी उसकी चलती थी, डिपेंडिंग आप उसको कैसे यूज़ करते हैं। अभी के टाइम के अंदर यूजली मेरा ख्याल है तीन से चार साल बैटरी जो है वो अगर आप रिप्लेस करते हैं ना तो वो चलेगी। मैं ये बात रहा हूँ निकल बैटरी की, ठीक है। लिथियम बैटरी डाल देंगे तो वो ख़राब नहीं होती जल्दी, उसकी तो दो साल वारंटी भी मिल जाती है। अच्छा, अब बैटरी जो है वो तकरीबन पौने दो लाख से लेके ढाई लाख के दरमियान चल रही है मुख्तलिफ़ शहरों में। पौने दो दो की निकल हाइड्रेट वाली और दो से ढाई के दरमियान लिथियम वाली। अच्छा, अब लिथियम के अंदर लोग इसके अंदर फिट कर रहे हैं, इसमें दो राय हैं। कुछ कहते हैं पूरा सेटअप चेंज करके आपको डाल देते हैं, लेकिन अगर आप पूरा सेटअप चेंज नहीं करते, उसकी कूलिंग वगैरह इस तरह के मामला नहीं करते, तो लिथियम बैटरी ज़्यादा हीटअप हो जाती है। निकल वाले के अंदर अगर आप इस जेड डब्ल्यू थर्टी थर्ड जनरेशन के अंदर आप अगर लिथियम वाली बैटरी डाल देंगे ना, सी एच आर के सेल या इस मॉडल के सेल डाल देते हैं, तो वो चांस है कि वो फ्राई हो जाए बैटरियाँ, मतलब जल सकती हैं, हुई हैं, ठीक है ना।
जी जी।
तो इसलिए ये कहते हैं लोग जी लिथियम डलवाएं जी लिथियम डलवाएं, ऐसा नहीं है। लिथियम डलवानी है तो आपको सिस्टम को उसके हिसाब से मॉडिफाई भी करना पड़ेगा। ये किसी को भी नहीं, कोई भी बात आपको नहीं बताएगा। अगर आपको अपने टेक्नीशियन पर या अपने शहर में तसल्ली नहीं कि ये मॉडिफाई सही तरह से कर लेगा, तो आप निकल वाली ही डलवा लें, चाहे वो तीन साल बाद फिर ख़राब हो जाए, कम से कम आपकी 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 गाड़ी की जान बची हुई है, ठीक है ना। तो गाड़ियों को आग लगी, मैंने खुद देखा है, ठीक है ना, फ़ोटोज़ आई हैं मुझे, तो मैंने उसको खुद वेरीफाइड जगहों से कि ये हुआ है। तो इसलिए ये कि आपने एहतियात करनी है, वो तो आपको कहेंगे जी डलवाएँ। अच्छा, एक और चीज़ उसमें क्या होता है कि जी वो वेजल की बैटरियाँ डाल रहे हैं, निसान नोट की बैटरियाँ डाल रहे हैं, लोगों को पता ही नहीं होता।
हाँ जी।
तो जब वो सेल अंदर डलेंगे तो आपने देखना है कि भाई ये किस कंपनी के सेल हैं, इसी के हैं कि नहीं है। अच्छा, उसके बाद एक्सपायर हुए हुए सेल डाल देंगे, ठीक है ना। मतलब एक्सपायर से मुराद ये कहूँगा कि उसकी बेस्ट बिफोर गुजर चुका हुआ है, यानी उसकी प्रोडक्शन डेट आपने सेल चेक चेक करनी है।
ठीक।
फिर खाली सेल भी डलवा लेते हैं लोग, वैसे उसका मेरा ख्याल मशवरा आपको नहीं दूंगा, अपना ए बी एस भी ख़राब कर बैठेंगे आप अगर आपकी बैटरी वीक रहेगी तो, ठीक है। एक तो चीज़ ये हो गई। इसके बाद ये कि आप बैटरी को चाहते हैं कि चेक करवाना, तो असल तरीका ये है कि हर सेल को चार्ज और फिर उसको डिस्चार्ज करके उसको पीछे से जो उसका टॉप है उतार के कवर, हर सेल को चेक करना पड़ता है। इस तरह सेल चेक होते हैं, इसके बैटरी चेक होती है। कई लोग स्कैनर लगाते हैं, इस पर लिखा आता है जी बैटरी लाइफ सेवेंटी परसेंट एटी परसेंट। ये इतनी एक्यूरेट चीज़ नहीं है मेरी नॉलेज के मुताबिक, ना कि के मुताबिक ये कोई ज़बरदस्त चीज़ नहीं है। lahore में भी अब ये स्कैनर आ गया, पहले karachi में आया था, ज़्यादा उधर चल रहा था, लेकिन मैं अभी भी यही कहता हूँ कि जिधर भी हूँ आप एक एक सेल को चार्ज डिस्चार्ज करवा के करवाएँ बैटरी चेक, उसमें घंटा लग जाता है, ठीक है। पैसे भी लेंगे आपसे, लेकिन चेक उसी तरह ही होती है सही, जो मेरे से अगर आप पूछें बात तो, क्योंकि मैंने देखा है दस साल पुरानी गाड़ी है उसकी बैटरी हेल्थ सेवेंटी परसेंट आ रही है, ऐसा मुमकिन नहीं होता आमतौर पर। इसका मतलब है स्कैनर को आपको गलत इन्फॉर्मेशन दे रहा है। अच्छा, बैटरी को लंबा अपने अरसा चलाना है तो उसका क्या हल है? पाकिस्तान में अनफॉर्चुनेटली आजकल डस्ट बहुत ज़्यादा है, दरख्त हम काट देते हैं, सफाई अपने घर के बाहर रखते नहीं है, जहाँ से गुजरेंगे मिट्टी बहुत ज़्यादा होती है, ठीक है। शीशे डाउन करके लाएंगे, मिट्टी जाएगी गाड़ी के अंदर, पीछे एक फ़ैन है, फ़ैन के ऊपर फिल्टर नहीं आया था शुरू के मॉडलों में, वो सारी मिट्टी फ़ैन में जाएगी, फ़ैन चोक होगा, सही घूमेगा नहीं, बैटरी क्या होएगी, गर्म होगी, ठीक है, हीटअप होगी, हीटअप होगी, फूल जाएगी, फूलेगी, ख़त्म हो जाएगी, ख़राब हो जाएगी।
जी।
कोशिश करें कि लॉन्ग टर्म में प्रीवियस के अंदर आपको शीशे अप रखना और एसी हीटर इस्तेमाल करना आपकी सुकून का बायस ही बनेगी और आपकी बैटरी लाइफ भी बढ़ जाएगी और उसकी वजह से इन द लॉन्ग रन आपकी जो है ना वो एवरेज भी बेहतर आ सकती है गाड़ी की।
ठीक है।
तो प्रीएस और hybrid गाड़ियों में बेहतर होता है कि आप शीशे डाउन ना ही करें लेस कि मौसम बड़ा अच्छा है, आपने एंजॉय करना है, ठीक है ना, तो आप तब उसको कर सकते हैं। अच्छा, इसके अलावा ये है कि अब वो फिल्टर्स आ भी रहे हैं ऑनलाइन आपको मिल जाते हैं, वो आप खुद इंस्टॉल कर लें अपने फ़ैन के ऊपर। बैटरी का फ़ैन पीछे होता है पिछली सीट के साथ, वो आपको चाहिए कि हर छः महीने बाद खुलवा के उसको साफ़ करवाएं या ख़ुद सीख लें कैसे साफ़ करना है, उसको साफ़ कर लें बाहर निकाल के, उधर ही हवा मारेंगे तो वो मट्टी जो है वो सीटों में चली जाएगी या उसके बैटरी पैक में चली जाएगी। ये एक चीज़ हो गई। लिथियम आयन वाली जो बैटरी, जब आप बैटरी नहीं डलवाते हैं तो प्रीयस जो थर्ड जनरेशन है इसके अंदर आमतौर पर जो है वो गाड़ी को बीस टच कर देना चाहिए। बीस से ऊपर जब ओरिजिनल बैटरी पैक निकल जाना तो गाड़ी करती नहीं है, ठीक है ना। आमतौर पे पूरा उसका सिस्टम बाकी भी सेटअप करना पड़ता है, ई जी आर सेंसर, ये वो प्लग कॉइल सब कुछ सेट हो तो गाड़ी आपकी बैटरी की एवरेज उसकी सही एवरेज आती है। बैटरी चाहे आपकी नई हो पुरानी हो एक अलग मसला है, ये चीज़ें भी आपको चाहिए। सेकंड जनरेशन की बात करें, सेकंड जनरेशन में मेरे एक्सपीरियंस के मुताबिक ना बैटरी ज़्यादा देर निकाल जाती हैं, बैटरी इतनी जल्दी ख़राब नहीं होती थी, इतना क्रॉनिक इशू नहीं था। एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ, ऑनलाइन से आपको कोई और बात मिले, लेकिन सेकंड जनरेशन की ना बैटरी थोड़ी बेहतर चल जाती हैं। सेकंड जनरेशन के अंदर भी आपने इसी तरह का हिसाब किताब रखना है, सेल्स और बैटरीज मिल जाती हैं, लेकिन लिथियम आयन सेटअप अगर आपने डालना है वही बात है, एहतियात करने, वरना अपने टेक्नीशियन से और एक दो लोगों से पूछें, और जिन लोगों ने बैटरीज लाई उनसे ही पूछें कि आपने क्या सेटअप करवाया है, कौन से साल की आपको बैटरीज मिली हैं, क्या पैकेज मिला है, क्या रेट मिला है, क्या वारंटी मिली है, हमसे पूछ लें, किसी और से पूछ लें, ऑनलाइन चेक कर लें, लेकिन आपने you have to look around basically, ठीक है ना। तो ये इसकी बैटरीज़ की जो आपको इन्फॉर्मेशन दी है मैंने, और कोशिश करें कि अपनी जो बैटरी है जो उसकी लाइफ को भी आप मॉनिटर करते रहें, इस सेंस में कि अपनी एवरेज देखें, अगर एवरेज गिर रही है ना तो आप फिर फौर उसको चेक करवाएं, ठीक है ना।
जी।
अगर तो एक आधा सेल वीक है ना तो फिर मेरा ख्याल है आप उस टाइम बचत होती है, फ़ौरन वो सेल निकलवा दें तो वो स्पिल ओवर शायद बाकी सेल्स पर ना जाए। अगर आप उसको चलाते रहेंगे फिर दो, एक से दो, तीन से चार, चार से पाँच, आठ, फिर वो बिल्कुल ही फिर जब आठ सेल डालेंगे आप जाके, एग्जांपल है तो फिर आधे सेल आप डाल देंगे तो फिर वो बात आपकी नहीं बननी। चीज़ और है जो मेरे ज़हन में अभी आई है वो ये कि बैटरी के जो सेल्स होते हैं ना उनको आ, कुछ अर्से बाद आप शफल भी करवा सकते हैं, मतलब वो सेल्स की जो है लोकेशन आपके जो टेक्नीशियन है वो बदलेगा, मतलब लेफ्ट पे जो वो राइट पे कर देगा, राइट पे लेफ्ट पे कर देगा, अगर उसमें लोड ताकि डिवाइड हो जाए, आप टायर्स को क्रॉस नहीं करते, उसकी कोई एग्जैक्ट मुझे साइंस नहीं पता, बस इतना बता सकता हूँ कि वो लोड डिवाइड कर लें, जो भी मतलब लोग टेक्नीशियन इस तरह कहते हैं, कहते हैं यार इसको ना छः महीने बाद ना सेल बाहर भी चेंज करते हैं, मैंने इस पर ज़्यादा स्टडी नहीं किया, लेकिन उनकी फिजिकल लोकेशन चेंज करते हैं और उनको बैलेंस आउट करते हैं, उससे भी इस तरह टायरों की लाइफ बढ़ जाती है, इस तरह वो कहते हैं सेल्स की लाइफ बढ़ती है।
जी जी।
मुझे ये बताया गया टेक्नीशियन ने जो मैंने बताया था इस पर, लेकिन मेरी इतनी रिसर्च नहीं है, लेकिन I think जो वो कह रहे होंगे वो सही कह रहे होंगे। इसके अलावा आपके ज़हन में कोई चीज़ नहीं भी है तो आप पूछ लें, तो वीडियो को रैप अप करते हैं।
अच्छा, दूसरा क्वेश्चन एक और था कि अब एक टोयोटा कोरोला क्रॉस जो हमारे नए पाकिस्तान में सी के डी भी है, सी बी यू भी है, दोनों, लेकिन हम तो सी के डी की बात करेंगे, उसमें लोग कहते हैं जी लिथियम वाली बैटरीज नहीं है तो उसका फ़ायदा नहीं है, उसमें निकल वाली आती है, उसमें क्या उस...
हाँ जी, हाँ जी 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 बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, मुझे भी इस बात का नहीं पता था क्योंकि मैं एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था कि टोयोटा वाले और toyota PAKISTAN या टोयोटा इंटरनेशनल जो हमारा है ग्लोबल जो फर्म है जिसको हम इतना रिस्पेक्ट भी करते हैं सारा, तो बात यह है कि बड़ा हैरान हुआ मैं देख कर कि यार 2024 के अंदर वो टेक्नोलॉजी वो बैटरी लेके आए, 2015 में डिसकंटिन्यू हो गई थी जापान के अंदर, प्रियस के अंदर आ, वो आ, बैटरी नहीं आती थी निकल हाइड्राइड, अब लिथियम आयन वहाँ आनी शुरू हो गई 2016 से। तो वो अब यहाँ पर जो है वो 2024 के अंदर उन्होंने हमें निकल हाइड्राइड दे दी है, बच्चे कुछ इतने बैटरी सारी पाकिस्तान भेज दी उन्होंने, मुझे लगता है। तो मुझे एक दोस्त ने बताया, उन्होंने कहा, कहते हैं आपको नहीं पता, मैं कहा आजकल सी एच आर की सेल बड़ी स्लो है क्योंकि लोग कोरोला क्रॉस बुक कर रहे हैं। कहते हैं यार उमर भाई उसके अंदर निकल बैटरी है, सी एच आर में ले दिया मैं। मैंने कहा यार उसमें वाकई निकल आपको पक्की पक्की बात है, आपको पता है? कहते हैं हाँ जी बिल्कुल ऐसे ही है। उन्होंने लोगों को बताना शुरू किया और अब वाकई लोगों को जब तक लगना शुरू हुआ है तो लोगों ने क्रॉस लेनी छोड़ दी। वो पता है ऑन शॉन वाला कुछ चक्कर ही नहीं इस पर रह गया खास ना, तो उसकी सेल तकरीबन स्टैगनेंट हो गई है।
जी।
लोग या हैवल पे जा रहे हैं, सिक्स एच ई पे या सी एच आर पर वापस भी आ रहे हैं। तो जी वाकई उसके अंदर निकल हाइड्राइड बैटरी है, इवन दो आपको उसकी वारंटी मिल रही है, लेकिन बात यह है कि एवरेज की वारंटी तो ना मिल रही है आपको, तो उसकी एवरेज विद टाइम कम होगी जल्दी। और सी एच आर की आई थिंक लिथियम वाली बैटरी, उसका जो बैटरी पैक है वो उससे बेहतर है। तो ये हमारे साथ ज़्यादती की गई है पाकिस्तानियों के साथ, हमें एज़ यूजुअल फिर से पुरानी सी टेक्नोलॉजी में हवाले कर दी गई है। और टोयोटा ने हवा भी नहीं लगने दी इस बात को, किसी को भी नहीं बताया, आपको भी किसी ने नहीं बताया होगा कि उसमें निकल batteries हैं। आप समझें 2024 की टेक्नोलॉजी है, बिल्कुल 2024 की टेक्नोलॉजी बिल्कुल भी नहीं है।
जी।
2015 में जो जापान में टेक्नोलॉजी डंप हो गई थी वो वाली टेक्नोलॉजी 9 साल पुरानी। तो ये चीज़ आपके जहन में होनी चाहिए। तो ये कुछ बातें थी जो मुझे पता थी, मैंने आपसे शेयर की हैं। टोयोटा प्रियस और जो उसके रिलेटेड गाड़ियाँ हैं, hybrid टोयोटा की पूरी फैमिली है hybrid गाड़ियों की, उसकी बैटरी लाइफ के बारे में। तो कुछ चीज़ अगर मुझसे रह गई हो, ऑब्वियसली कुछ ना कुछ रह गया होगा, आप कमेंट से पूछ सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही था, बहुत शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।